तो पाकिस्तानियों को ना नींध है, ना चैन है, ना करार है सब कुछ लुटा कर पाकिस्तान रोना फिर भी भारत का रोता है भारत का खोफ पाकिस्तान के दिलो दिमाग पर कुछ यू है कि जब तक वो भारत का नाम ना ले उनके दिन की शुरुवात नहीं होती जो पाकिस्तान खुद कंगाल है और कोटोगरा घुमा घुमा कर अपने देश को चंदे से चला रहा है वो भारत की अर्थवस्था को लेकर अनलगल टिपणी कर रहा है ऐसी पतोले बाजी कुई और नहीं पाकिस्तानी विदेश मंत्री खुद कर रहे हैं पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह मैमूद कुलैसी ने कहा है कि भारत की अर्थवस्था की स्थिती खराब है और इस संकट से पैदा दवा में वो किसी तरह का फॉल्स फ्लाइग ऑपरेशन कर सकता है अब भला आतंक एक्स्पोर्ट के धंदे में पहले स्थान पर दसकोर से काबित पाकिस्तान को क्या वाकई अर्थवस्था का अर्थ भी मालूम है दुनिया में अनर्थ काम करने का ठेका लेकर बैठे पाकिस्तानियों को ये समझना होगा जो खुद दुनिया के चोराहे पर कोटोडा लेकर खड़ा है वो भारत जैसे विशाल देश को अगर अर्थवस्था पर भ्यान देता है तो दुनिया उसे आर्थिक दिवालिया होने के साथ-साथ मानसिक दिवालिया भी माल लेगी अयोध्या से लेकर कश्मीर के मामले में नाकुसाने वाला पाकिस्तान परेशान है और लगतार जूट का प्रचार कर रहा है जिस कुरेशी ने भारत के अर्थवेस्था पर अपना अनर्थ प्यान दिया उन कुरेशी को ज़रा पाकिस्तान की चिंता पहले करने को ज़रुत है कुरेशी को चिंता करने चाहिए क्योंकि तालिबान खान यानि पाकिस्तानी पीएम इमरान खान खुद कह रहे हैं कि अगर कर राजस पो बढ़ाने के लिए कदम नहीं उठाए गए तो पाकिस्तान को गंभीर आर्थित मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है उनका कहना है कि अगर ये हालात ऐसे ही रहे तो फिर पाकिस्तान के लिए बड़ी मुसीबत इंतजार कर रही है कुरेश्य को चिंदा करना चाहिए कि पाकिस्तान में विदेशी निवेस्त नव होने के चलते गर्ज का बोश लगातार बढ़ता ही जा रहा है नए आकड़ों से पता चला है कि पाकिस्तान पर देंदारी 96.111 बिलियन डॉलर से बढ़कर 107.78 बिलियन डॉलर पर पहुँच गई है कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में हलात में जल्दी सुधार होने के पुश संकेत नहीं मिल रहे हैं कुरैश्य को चिंता करना चाहिए कि पिछले मही ने पाकिस्तान की इकॉनमिक क्रोथ 5.5 फिस्दी से गिर कर 3.3 फिस्दी पर पहुच गई है अनुमान लगा जा रहा है कि अगले साल ये 2.4 फिस्दी तक पहुच चकता है पाकिस्तानी रूपय में भी लागतार गिराव अटा रही है अब ऐसे में पाकिस्तानी गुदेश मंत्री गौख लाहट में चाहे जो कहें पुर दुनिया जान चुकी है कि पाकिस्तान खुद कितने पानी में है बिरोनिपोर भारत तक झाल